टी आरेफ यानि की दर रेजिस्टेंस फोर्स एक टेरर आउटफिट है जो कि टागेट किलिंग करने के लिए बना गया है हाला कि ये कहा जा रहा है कि ये एलिटी का एक टेरर आउटफिट है लेकिन अगर मैं बात करूँ टी आरेफ ने अब कश्मीरी गर्ल्स को वान किया है यानि कि कश्मीर में जितनी लड़किया रहती है उन सब को एक वाइस टोट के जरीए ये कहा गया है कि सोमवार यानि कि जो आने वाला मंडे है इससे पहले पहले अगर कोई भी लड़की ने अपना इंस्टाग्राम पे यानि कि सोशल मीडिया हैंडल पर अपना कोई देखी होंगी कि किस तरह ने तालीबानियों ने लड़कियों के ऊपर अपना एक फोर्स जालना शुरू कर दिया था यानि कि लड़कियों के लिए कह दिया गया था कि वो हिजाब पहनेंगी कोई भी सोशल मीडिया पर अपनी फोटो नहीं लगाएंगी सोशल मीडिया पर एमरजन्सियों तभी घर से बाहर निकले अदवाइस हिजाब पहन के रखे पाक्स में ना जाएं पब्लिक टेसिस में ना जाएं और अगर मंडे से पहले पहले जिस लड़की ने अपना सोशल अकाउंट बनाया है चाहे वो इंस्टाग्राम हो फेस्बुक हो या किसी भी तर में इस सब कुछ हुआ था तो हर किसी नी इस चीज का कड़ा विरोत किया था कि किस तरह लड़कियों की जिंदग्या चीनी जा सकती है लड़कियों अगर से बहार निकलने के लिए रोका जाएगा लड़कियों को कुछ पहनने के लिए रोका जाएगा उनको पूरी तरह से धके रहना चाहिए हिजाब पैना है इस चीज को लेकर अब टी आर फ ने कश्मीरी लड़कियों को यह वार्निंग देते हुए का है कि अगर लड़कियों ने मंदे से पहले ऐसा किया नहीं किया तो उनके साथ कुछ सही नहीं होगा तो टी आर फ की ओर से जो रेजिस्टेंस जो की टेरर आउटफिट है तो उनकी और से कश्मीरी लड़कियों को वार्निंग दी है तो क्या कुछ लोग इस चीज को करेंगे किस तरह से इस चीजों को आगे लेकर चलेंगे फिलाल देखने की यह चीज़ा तो मैं आपको एक बाद पर रपीट कर दूं कि टी आर फ ने अब कश्मीरी लड़कियों को वार्न किया है कि कोई भी लड़की घर से बाहर नहीं निकलेगी और घर पे भी अगर रहेगी तो लड़की को हिजाब पहना है पार्क्स में नहीं जा सकते स्पेशली कोई लड़की बाहर नहीं दिखनी चाहिए और मेल नहीं अगर वो किसी लड़के के साथ है किसी पराय मर्द के साथ है वो चीजे नहीं देखनी चाहिए क्योंकि टी आरेफ जो है वो एक टागेट किलिंग करने के लिए टेलर आटफिट बनाया गया है जो कि लश्करे तोईबया का यानि की एलेटी का है तो और लगातार किलिंग्स जो भी की जारी लड़किया गर उसे बहार निकलती है कहां इस समय लड़किया नहीं है हर एक जगह में चाहिए वो पॉलिटेक्स हो चाहिए वो एजुकेशन इंस्टिशन हो या चाहिए कोई भी लाइन हो इस समय लड़किया आगे है और लड़कियों को इस चीज को वार्निंग देना कि आपको कपड़ों में हिजाब पहनना है, आपको पूरी तरह से ढके रहना है, घर से बहार नहीं निकलना, किसी पराए मर्द के साथ आप लोग नहीं दिखने चाहिए, आपकी फोटो अगर इंस्टाग्राम हैंडल पर या किसे भी सोशल मीडिया हैंडल पर आपकी फोटो दे सकता है, ये तो अब कुछ समय में पता चल ही जाएगा, लेकिन फिलहाल TRF की ओर से लड़कियों को ये वार्न किया गया है, जो कि स्पेशली कश्मीर में रहती है, ये वार्निंग यानि कि तालिबानी स्टाइल में ये वार्निंग लड़की को दे दी है, कि अगर ऐसा अब ये कुछ किया गया लड़कियों की ओर से, तो वो सही नहीं होगा, तो क्या कुछ अब हमारी सरकार इस तीज को प्रशासन इस तीज को आगे हैंडल करती है, वो अब कुछ समय में पता लगी जाएगा, लेकिन फिलाल अभी की अपडेट थी, अपनी राइकमेंड बोक और देखते रहे हैं बाहु एक्स्प्रेस